चिराग लेके ढूंढना पड़ेगा जो बोलेगा कि मुझे Pani Puri नहीं पसंद है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। ये मैंने पीली वाली मटर है, इसको फुला दिया था ओवरनाइट और इसको धो के अच्छे से इसमें पानी डाल के और इसमें डाल देंगे नमक और हल्दी, बस और कुछ भी नहीं डालना है। और इसको तीन चार विसिल में, तीन चार विसिल तक उबाल लेना है, अच्छे से गल जाने चाहिए। अब इसकी पानी रेडी करते हैं। तो इसके लिए हरी धनिया, हरी मिर्च, अदरक, पुदीना नहीं था वो भी डाल सकते हैं और इसका अच्छा पेस्ट बना लेंगे। वैसे तो जो पत्थर में पिस के जो बनती है ना चटनी, उसका फ्लेवर और कुछ अलग आता है। तो इसको छान लिया और इसमें अच्छा ठंडा पानी, फ्रिज का ठंडा पानी या तो बर्फ़ डाल दीजिए, वो मिला देंगे। अब चलिए इसमें कुछ मसाले मिला देते हैं। ये है सफ़ेद नमक, काला नमक। आप टेस्ट करते जाइए और देख लीजिए कितना ज़रूरत है। भुना पिसा जीरा और ये आमचूर पाउडर और अच्छे से बढ़िया मिक्स कर दीजिए। टेस्ट भी करते जाइए, समझ में आ जाएगा कि कितना क्या नमक और डालना है। और ये नींबू डाल दिया, नींबू अच्छा दो तीन नी, दो नींबू तो डाल दीजिए, बढ़िया खट्टा हो जाता है ना तो मज़ा ही आ जाता है। अब Pani Puri हम हमेशा पैकेट बाहर से तो नहीं ला सकते हैं तो या घर में बनाने में इतना झंझट, तो इसको सिर्फ फ्राई करना है और ये पूरियाँ रेडी हो जाती हैं। देखिए ये भी खुशी से फूल ही नहीं समा रही हैं, गुब्बारे जैसी फूल गई हैं। तो ये देखिए हमारे रगड़ा जिसको बोलते हैं या ये मटर हैं, ये पक गई हैं। तो इसको चम्मच से थोड़ा सा चला लीजिएगा, अच्छे से घुट जाएगी, मिक्स हो जाएगी। अब चलिए शुरू करते हैं। ये इमली की चटनी मैंने पहले ही बना के रख दी थी और प्याज कट कर लिया है। अब बस चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए साउंड अच्छा लग रहा है ना, यही साउंड है जो दिल की गहराइयों तक चला जाता है। तो बस इसमें रगड़ा डालिए, प्याज डालिए, मीठी चटनी डालिए, तीखा पानी डालिए, जिस कॉम्बिनेशन में खाना है वैसे। आप आलू के साथ भी, बहुत सारी जगह आलू के साथ भी खाते हैं, वैसे भी खा सकते हैं। ये देखिए लगाना बढ़िया। तो इसमें फ़ैट वैट का कोई झंझट नहीं, बस पूरियों में वो भी हल्का तेल लगता है, पानी अच्छा रहता है डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, मटर अच्छी है, सब कुछ अच्छा है। अरे तो फिर इतना क्या सोचना, बना लीजिए और इन्जॉय कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब भी तो कर दीजिए।